जय हिंद दोस्तों, आज का हमारा लेक्चर है ब्लड बैंक। ब्लड बैंक के अंतर्गत हम पढ़ेंगे या सिलेक्शन ऑफ ब्लड डोनर्स या डोनर स्क्रीनिंग टेस्ट। डोनर का सिलेक्शन हमें किस तरह करना है, हमें कौन-कौन सी रिक्वायरमेंट होती हैं, क्या प्रक्रिया होती है, ये सब हम जानते हैं। ब्लड बैंक का सबसे इनिशियल पार्ट जो होता है वो होता है selection of blood donors. Donor का सिलेक्शन ही सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, क्योंकि जो व्यक्ति ब्लड देने ब्लड बैंक में आता है उस पर्सन को हम नहीं जानते हैं, वो हमारे लिए अननोन होता है, वो कहाँ का है, कैसा है, अननोन पर्सन है हमारे लिए, वो ड्रग्स लिए हैं और वो डोनेट करके चला जाएगा, है ना। तो ये सबसे हमें सबसे पहले हमें यही देखना है कि वो सही डोनर है, वॉलेंटियर डोनर होना चाहिए, कोई ड्रग्स नहीं लिया उसमें, कोई उसको डिसीज़ तो नहीं है, कोई बीमारी तो नहीं है। क्योंकि जब हम ब्लड डोनर का सिलेक्शन सही ढंग से करते हैं तभी हम एक standard blood component separation prepare करके पेशेंट को स्टैंडर्ड ब्लड ट्रांसफ्यूजन हम कर सकते हैं। इसलिए हमें डोनर का सिलेक्शन सही ढंग से करके आना चाहिए, क्योंकि कई सारी डिसीज़ होती हैं जो ट्रांसफ्यूजन के दौरान एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में जाती हैं ब्लड के थ्रू। इन्हीं सारी चीज़ों को एलिमिनेट करने के लिए हमें ब्लड डोनर का सिलेक्शन सही ढंग से आना चाहिए। इससे इसके लिए थोड़ा सा हम पढ़ते हैं इसे ब्लड बैंकिंग। ब्लड बैंकिंग क्या है आप लोगों को पता होगा, जैसे कि the procedures involved in collecting, storing, processing and distributing the blood of potential donor is called blood banking. Blood banking वह जगह, वह स्थान या वह विभाग जहां पर पोटेंशियल डोनर्स का ब्लड का स्टोरिंग, सबसे पहले कलेक्शन, कलेक्टिंग किया जाता है बैग में, उसके बाद स्टोरेज किया जाता है। स्टोरेज हम आगे पढ़ाएंगे, हर हर एक कंपोनेंट का अलग अलग टेम्परेचर होता है, उनके अलग अलग डेज होते हैं, कितने दिन के अपन रख सकते हैं। प्रोसेसिंग प्रक्रिया क्या होती है, बहुत सारी प्रक्रियाएं होती हैं उसके अंदर। Distributing the blood of potential donors called blood bank, अर्थात कलेक्टिंग से लेकर डिस्ट्रीब्यूटिंग तक जहां ब्लड बैंक में यह प्रक्रिया होती है वह ब्लड बैंक कहलाता है। अगला हम पढ़ेंगे ब्लड ट्रांसफ्यूजन। ब्लड ट्रांसफ्यूजन क्या है? The technique of replacing a patient whole blood और its component is known as blood transfusion. अतः ब्लड ट्रांसफ्यूजन वह तकनीक है जहां पेशेंट के ब्लड को या पेशेंट का ब्लड या उसके अवयवों को या कंपोनेंट को बदलने की तकनीक को हम कहते हैं blood transfusion. Selection of a donor. Most healthy individual can donate blood without any ill effect. मतलब स्वस्थ व्यक्ति, कोई भी स्वस्थ व्यक्ति बिना किसी प्रभाव के ब्लड डोनेट कर सकता है। However, selection and proper identification of a donor is essential so that the blood collected for transfusion is safe and beneficial to the patient या रिसिपिएंट। इसका मतलब ये है कि हमें डोनर का सही तरह से सिलेक्शन है, प्रॉपर आइडेंटिफिकेशन करना बहुत ही अनिवार्य है, क्योंकि so that the blood collected, जो हम ब्लड एकत्रित कर रहे हैं, कलेक्ट कर रहे हैं बैग में, for transfusion, for transfusion, transfusion के समय is safe and beneficial to the patient या रिसिपिएंट। पेशेंट को, पेशेंट के लिए हम ब्लड ट्रांसफ्यूजन करेंगे तो पेशेंट के लिए सुरक्षित और फायदेमंद या लाभकारी हो जो हम ब्लड बैग एकत्रित कर रहे हैं। इसीलिए हमें डोनर का सही ढंग से सिलेक्शन करना आना चाहिए। जब हम डोनर का सिलेक्शन करते हैं कहीं पर भी, जैसे कि ब्लड बैंक या ब्लड डोनेशन कैंपों में, तो हमें अपने माइंड में दो बातें याद रखना है। कौन सी बातें? सबसे पहले, the blood collection procedure should not be harmful to the donor. जो हम ब्लड कलेक्ट कर रहे हैं डोनर का, उस प्रक्रिया के दौरान should not be harmful to the donor. Donor को किसी प्रकार का हार्म या नुकसान नहीं होना चाहिए, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, हम सही ढंग से डोनर का सिलेक्शन नहीं करते हैं, जैसे उसका एज कम रहता है या फिर ओवर एज होता है या उसका बीपी लो होने लगता है जिससे चक्कर आने लगते हैं। तो ये हमें अपने माइंड में ध्यान रखना है। और दूसरा है, the donor blood should not be harmful to the recipient. जो डोनर्स का ब्लड है should not be harmful to the recipient, मतलब रिसिपिएंट या पेशेंट के लिए जो डोनर्स का ब्लड एकत्रित कर रहे हैं वो हानिकारक या फिर हार्मफुल नहीं होना चाहिए। क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, जैसे कि कोई डिसीज होती है, अब उनको पहले से कोई पीड़ित है किसी बीमारी से, कई कई बता देते हैं, कई लोग नहीं बताते हैं, तो सब चीज़ों को अपन को ध्यान में रखना है और रिसिपिएंट्स को इन सब चीज़ों से बचाना है। हम पढ़ते हैं ब्लड डोनर कितने प्रकार के होते हैं, आइए देखते हैं। ब्लड डोनर तीन प्रकार के होते हैं। फर्स्ट होता है वॉलंटरी डोनर या उसको बोलते हैं नॉन रिमनरेटेड डोनर। सेकंड है रिलेटिव डोनर या रिप्लेसमेंट डोनर। थर्ड है प्रोफेशनल डोनर या कमर्शियल पेड डोनर। फर्स्ट जो वॉलंटरी डोनर या नॉन रिमनरेटेड डोनर, वो डोनर होते हैं, इनको आ, कहते हैं कि स्वैच्छिक डोनर, मतलब इनका किसी से लेना देना नहीं होता है। जहाँ पर मतलब कहीं ब्लड डोनेशन कैंप लगा हुआ है और वो आए और ब्लड दे के चले गए, उनका किसी से कोई मतलब नहीं रहता है, वो स्वैच्छिक रक्तदान करते हैं, उनको बोलते हैं वॉलंटरी डोनर।
सेकंड होता है रिलेटिव डोनर या रिप्लेसमेंट डोनर। रिलेटिव नाम से समझ रिश्तेदार लोग, रिप्लेसमेंट में जो आपको पहचानते हैं, रिलेटिव और रिप्लेसमेंट डोनर। मान लो आपका कोई मरीज भर्ती है, आपका कोई पहचानने वाले या आपके रिश्तेदार ब्लड बैंक में आके डोनेट करें, वो आपको एक्सचेंज में मिल जाए, इसको बोलते हैं रिलेटिव रिप्लेसमेंट डोनर। थर्ड होता है प्रोफेशनल डोनर या कमर्शियल पेड डोनर। प्रोफेशनल मतलब जो लोग पैसों के लालच में आकर ब्लड डोनेट कर देते हैं ना, उनको अपन बोलते हैं प्रोफेशनल या कमर्शियल पेड डोनर। अब देखते हैं donor screening. There are four steps of donor screening. Donor screening के चार स्टेप होते हैं, वह कौन-कौन से हैं देखते हैं। फर्स्ट है physical examination, second medical history, third laboratory testing, चौथा है डोनर रजिस्ट्रेशन। इन चार हिस्ट्री एग्जामिनेशन को लेकर ही हम डोनर स्क्रीनिंग करते हैं। फर्स्ट है फिजिकल एग्जामिनेशन। फिजिकल एग्जामिनेशन हम देखते हैं उसका एज कितना है, वेट कितना है, ये सब चीज़ें फिजिकल एग्जामिनेशन अपन देखते हैं। आगे देखते हैं मेडिकल हिस्ट्री में। मेडिकल हिस्ट्री में देखेंगे, देखते हैं कि उसको कोई डिसीज़ तो नहीं हुई है, अगर हुई है तो कब हुई है, कौन सी बीमारी हुई है, तो ये सब अपन पता करते हैं। तीसरा होता है लेबोरेटरी टेस्टिंग। लेबोरेटरी टेस्टिंग में अपन उसका ब्लड सैंपल लेके उसका टेस्ट लगाएंगे, एच बी कितना होना चाहिए है ना, या फिर ब्लड ग्रुप भी अपन टेस्ट कर सकते हैं। उसके बाद करते हैं डोनर रजिस्ट्रेशन। डोनर रजिस्ट्रेशन में उसका नाम क्या है और पूरा प्रॉपर उसका एड्रेस, आइडेंटिफिकेशन होना चाहिए, वो सब चीज़ें देखते हैं। फिजिकल एग्जामिनेशन देखते हैं हम, सबसे पहले एज, उसके बाद वेट, थ्री ब्लड प्रेशर, चौथा पल्स, पांचवा टेम्परेचर, छठवां डोनेशन इंटरवल और सातवां वेनिपंचर साइट। एज कितना होना चाहिए? अठारह से लेके बासठ साल तक। किसी किसी में सिक्सटी है, किसी में सिक्सटी फाइव ईयर्स है, अलग अलग बुक में अलग अलग लिखा है। यही मतलब क्राइटेरिया ये है कि अठारह से लेके सिक्सटी टू ईयर्स होना चाहिए। अगर सेकंड देखते हैं वेट, वजन उसका कितना है, मोर देन फोर्टी फाइव के जी होना चाहिए। पैंतालीस किलो से अगर कम है उसका वजन तो अपन ब्लड नहीं ले सकते हैं, पैंतालीस के जी से ऊपर ही होना चाहिए। अगर मोर देन फोर्टी फाइव के जी है तो अपन उसका थ्री फिफ्टी एम एल ब्लड निकाल सकते हैं। अगर वो सिक्सटी के जी से अबव है तो फोर फिफ्टी एम एल अपन ब्लड ले सकते हैं। थर्ड है blood pressure. Blood pressure must be normal. Normal range इसकी होती है एक सौ बीस से अस्सी एम एम एच जी।
इसके जो सिस्टोलिक एंड डायस्टोलिक प्रेशर है, सिस्टोलिक नब्बे से one fifty M M H G है चलेगा, और डायस्टोलिक पचास से लेके हंड्रेड तक, सौ तक है एम एम एच जी ले सकते हैं ब्लड। मतलब प्रेशर नॉर्मल होना चाहिए, हाइपरटेंशन या हाइपोटेंशन नहीं होना चाहिए। चौथा है पल्स। पल्स उसकी नॉर्मल चलनी चाहिए। पल्स की जो बीट है सत्तर से लेके हंड्रेड पर मिनट रेगुलर होनी चाहिए। उसके बाद देखते हैं temperature. Temperature should be normal thirty seven degree Celsius अथवा नाइन्टी एट पॉइंट फोर फ़ारेनहाइट होना चाहिए। छठ है डोनेशन इंटरवल, मतलब एक बार ब्लड देने के बाद सेकेंड टाइम जब वो ब्लड देगा तो कम से कम थ्री मंथ का इंटरवल होना चाहिए। तीन महीने बाद ही वो ब्लड दे सकता है और अपन तीन महीने बाद ही ब्लड लेना है। सातवां होता है venipuncture site. Venipuncture site must be free of any lesion. जहाँ वेनिपंचर साइट जहाँ से अपन को ब्लड ब्लीड करना है, बैक कलेक्ट करना है, वहाँ पे किसी प्रकार का कोई भी ऑब्जेक्ट नहीं होना चाहिए, जैसे कि कोई मतलब टैटू है या फिर कोई कटे का निशान है या फिर जला हुआ है, ये सब नहीं होना चाहिए। अब पढ़ते हैं मेडिकल हिस्ट्री। मेरा मेडिकल हमने ये पैरामीटर डिसीज़ लिखे हुए हैं और इनमें कोई डिसीज़ के हमने नाम भी लिखे हैं, उनके बारे में बता रहे हैं। जैसे कि एच आई वी इन्फेक्शन हुआ है, सिफिलिस बीमारी है, उसको लेप्रोसी है, लीशमैनियासिस है, ट्यूबरक्लोसिस की बीमारी है, हेपेटाइटिस हुआ है डोनर को, अब कोई क्रॉनिक लीवर डिसीज है, लीवर फेलियर हुआ है, किडनी फेलियर हुआ है, मेलिग्नेंसी है, दिमागी बुखार है, डायबिटीज़ है, मतलब इंसुलिन ले रहा है, तो इन कंडीशन में अपन उसका ब्लड कभी भी नहीं ले सकते हैं। ये डोनर्स कहलाते हैं परमानेंटली डेफरल डोनर, है ना। और जैसे कि प्रेगनेंसी ऐसा रिसेंट डिलीवरी हुई है, टाइफाइड हुआ है, लैक्टेटिंग मदर है, एनी सर्जरी हुई है, तो इनका एक साल बाद अपन ब्लड ले सकते हैं, रिकवरी आफ्टर वन ईयर। जैसे कि मलेरिया हुआ है तो आफ्टर रिकवरी थ्री मंथ के बाद वो अपन ब्लड ले सकते हैं। डेंगू हुआ है तो सिक्स मंथ बाद अपन ब्लड ले सकते हैं। इन कंडीशन में परमानेंटली डिफर किया जाता है क्योंकि ये डिसीज ट्रांसफ्यूजन के थ्रू पेशेंट में पहुंच सकती हैं, ट्रांसमिशन हो सकती हैं। पेशेंट को इन सब से बचाने के लिए अपन को डोनर सिलेक्शन सही ढंग से करना चाहिए और इन सब बातों का ध्यान रखना है। अब पढ़ते हैं लेबोरेटरी टेस्टिंग थर्ड नंबर पर। इसमें हीमोग्लोबिन अपन चेक करेंगे, जो डोनर है उसका एच बी लेवल कितना है। H B level 12.5 gram पर डेसीलीटर से ऊपर ही होना चाहिए, कम नहीं होना चाहिए। और अपन ब्लड ग्रुप भी उसका पता कर सकते हैं कि रियर ग्रुप तो नहीं है उसका, बाकी तो अपन हीमोग्लोबिन देखते हैं।
ये सब तीन चीज़ें देखने के बाद अपन अब चौथे नंबर पर आते हैं डोनर रजिस्ट्रेशन। सबसे पहले अपन ने देखा मेडिकल हिस्ट्री, उसके बाद फिजिकल हिस्ट्री, उसके बाद अपन ने देखा लेबोरेटरी टेस्टिंग। अब करते हैं डोनर का रजिस्ट्रेशन। डोनेशन का जो डोनेशन की जो रजिस्टर है एंट्री करते हैं वो रजिस्टर होता है, डोनेशन रजिस्टर बोलते हैं, डोनर रजिस्टर बोलते हैं उसको। तो उस पर डोनेशन का डेट एंड टाइम होता है, उसकी डोनर की फुल डिटेल होनी चाहिए, नाम, पिता पति का नाम, एड्रेस होना चाहिए, उसका एज, जेंडर क्या है, मोबाइल नंबर है क्या है, ये सब उसकी डिटेल होना चाहिए।